ऐसा कौन होगा जिसने करॉंदे का नाम ना सुना हो? करॉंदा का नाम सुनते ही जरूर आपके मुँँ में पानी आ गया होगा क्योंकि आम तोर पर घरों में इससे सबजी, चटनी, मुरब्बा और अचार बनाया जाता है जिसे लोग काफी पसंद भी करते हैं लेकिन कि आपको पता है कि करॉंदा ना सिर्फ स्वात के लिए ही जाना जाता है बलकि इसके आउशदिय गोड भी अंगिनत होते हैं जिसे आप कई तरह की बिमारियों का इलाज भी कर सकते हैं आज के हमारे सेग्मेंट में हम बात करेंगे करॉंदे के कुछ इन ही बेचोड फाइद हो की नमस्कार मैं हूँ खुजू पान डियो और आप देख रहे हैं नियूस साइमनेशन की खास पेशकर सेहत नामा करमर्द या करॉंदा की हमेशा हरी भरी रहने वाली जाडिया होती हैं करॉंदे के फल पकने के बाद काले पर जाते हैं इसे लिए इसको कृष्ण पाक भी किरते हैं आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन करॉंदे का ओशदिय गुड दात की बिमारियों के इलाज के लिए बहुत उपयोगी होता है इसके फल की चटनी बना कर खाने से मसूडों संबंधी रोगों से राहत मिलती है वहीं इससे शीताद या फिर सकरवी का इलाज भी किया जा सकता है करॉंदे का ओशदिय गुड सकरवी के लक्षनों से राहत दिलाने में सबसे जादा काम करता है इसके लिए आपको करॉंदे के एक से दो फलों का नियमित रूप से सेवन करना होता है वहीं इससे सूखी खासी से भी आराम मिलता है इससे राहत पानी के लिए पांच विली करॉंदे के पत्ते के रस में शेहत मिला कर चाटने से सूखी खासी से राहत मिलती है और तो और इससे अतिसार या दस्त को भी रोका जा सकता है साथ ही साथ इससे जादा प्यास लगने की समस्या को भी दूर किया जा सकता है इसके लिए आपको करॉंदे के फल से बने एक से दो ग्राम चूण का सेवन करना होता है महीं इससे पेट दर्थ की समस्या से भी निजात मिलता है इसके लिए आपको करौन्दे के फूल के चूड या जड़ के चूड में शेहद मिलाकर सेवन करना होता है महीं इससे जलोदर के उपचार में भी फाइदा पहुँशता है इसी के साथ ही इससे तवचा संबंदी समस्याओं का भी इलाज किया जा सकता है करौन्दे के पके फल या जड़ को पीस कर लगाने से पामा, खुचली और दाह से तवचा विकारों में आराम मिलता है महीं अगर बुखार कम होने का नाम नहीं ले रहा है तक करौन्दे के पत्ते का काढ़ा बनाकर 10-20 मिली मात्रा में सेवन करने से बुखार सही हो जाता है इसे के साथ ही पैरों के फटने पर भी करौन्दे से फाइदा लिया जा सकता है सबसे जरूरी बात कि इससे मिरगी का भी इलाश किया जा सकता है इसके लिए आपको 5 करौन्दे के पत्तों को पीस कर दही के साथ मिला कर खाना होता है कुल मिला कर करौन्दा आपकी हर एक तरह की परिशानी को दूर करने की शमता रखता है आपको हमारी खबर कैसे लगी कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता है अगर आपी खबर फेस्बूक और देशे से लाइक और फॉलो करें और अगर आपे यूटूब पर देख रहें ते चैनल को सब्सक्राइब जरू करें नमस्कार